नमस्कार आप सब का स्वागत है एच जे निज में भारत में केरल और तेमिल लाडू के जंगलों में चार नए और छोटे में धख पाए गए हैं ये इतने छोटे हैं कि आपके अंगूठे का नाकूं पर बैठ जाएंगे दुनिया के सबसे छोटे में धखों की श्रेणी में आने वाले ये में धख जामीन पर रहते हैं और रात में कीट पतेंगों जैसी आवाजें निकालते हैं पश्चमी घाट के जंगलों में इनके अलावा तीन बड़ी प्रजादियों के में धख भी मिले हैं इस तरह रात को पाए जाने वाले में धखों की संख्या साथ हो गई है भारत के पश्चमी तट के समाना अंदर चलने वाली परवत श्रिंखलाओं में सेक्डों की तदाद में ऐसे दुरलब द्रजाती के पौधों और जंटूओं की भरमार हैं लेकिन इनका जीवन खत्रे में है कई सालों की खोज के बाद ये नई प्रजातिया मिली है दिल्ली विश्वविद्याले की सुनाली ग्रिक बताती है ये नने में धख सिक्के या अंगूठे का नाकूं पर भी बैठ सकते हैं एक अंत्प्रिया में धख सुनाली नए जीवों को तलाश रही वेग्यानिकों की खोजी टीम का हिसा है विब बताती है ये नने में धख इतनी अधिकता दाद में हमें मिले हैं कि हम हैरान है लगता है आकार में बहुत शोटे होने एक अंत्प्रिया और कीटों की तरह आवाज करने के कारण शोट करता इन्हें अब तक नजर अंदास करते आ रहे थे